हलो फ्रेंड वेल्कम बैक टू माई चैनिल अशा करते आप सब लोग अच्छे हो खूश हो कि भीम एकदसी या जया एकदसी का दूसरा दीन है यह दादसी का दीन का वीडियो तो मैंने उस दिन जो जो बनाया भोग के लिए वो आपका शाद में शेयर कर दियो देखिए मैंने सारे सबजी काटिंग कर लिया है अब इसको मैं बनाऊंगी सारे काटिंग करके धुलाई करके रखा है देखिए फूल गभी आरालू बैल हो रही है और इधर पालक कुकर में मैंने सिटी लगा के लिए बिठा दिया अभी काड़ाय में जो मुग का डाल उसको हलका सा मिफ्राय कर लेती हो योलो वाला मुग की डाले इसको फ्राय कर रही हो हलका सा फ्राय करना है ज्यादा फ्राय नहीं करना है फ्राय हो गया है यह उरत डाल का बड़ी है इसको टुक्रा कर लेती हो टुक्रा करके इसको फ्राय करना है इसको भी फ्राय हो गया है अब सोर्षो का तेल में हाप टी स्पुन आद्रा एक तेच पात्ता डाल के हालका से फ्राइ कर लेती हूं करकुस में पालक डाल देती हूं उपर से उड़त डालका बोरी डाल दिया है देखे बन गया पालका साथ इधर बन रही खीर अभी मैं बनाऊंगी सुकता बेंगोली में इ 20 इफरेय करूंगी दाल बाड़ी इसको भी में हालका सा फ्राइ कर लेती हूं इसको में ने तूकरा बना लिया है थो है मैंदे फ्राइह हो गया अभी और हाफ टीस्पून इसमें घी लास्ट में उतारने का टाइम इसको घी डाल देती हूँ जग दूद डालना है थोड़ा मीडियम फुलिम में राखना है अभी कुकार में डाल सीटी लग रही है अब यह काड़ा में तेल डाला है तेल डालगे में पतागवी का सबजी बना लेती हूँ नामक डाला है और इसमें हल्दी डाल गे जीरा पाओर डालगे और कुछ में नहीं डालूंगी इसे पतागवी में बनाऊंगी अभी दिखिए मैंने क्या-kया बनाया इस सुकता फ्राइ और यह मूखी डाल अलो सबीन फुल्गवी की सबजी चाटनी बेर टमाटर की चाटनी पापर खीर तो मेरा रेसिप यह थाली आपको कैसे लगा कमेंट करना अच्छा लगे तो दोस्तों किशा श्यार कर